कि है फ्रेंट्स आज के इस स्पेसल वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यूपी प्यस्सी बी ओखंड शिच्छा अधिकारी की जो वैकेंसी है दो हजार बाइस में जो आने वाली है वो कब तक आएगी ठीक है इसके पहले जो वैकेंसी आए थी दोस्ते यूपी प्यस् यहां पर कर Winter Veo ऐखंड शिच्चा दिकारी की जो अब लिगा लिए उपी प्यस्ते ऑड़ी है यह एगए वाली है तो इसके बारे में वीडियो में इसली चर्चा करेंगे तो मैं बता दू कुछ पॉइंटों को मैंने स्लेक्ट किया है जिसके बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे तो यहाँ पर पहला पॉइंट है दोस्त फॉर्म कब तक आएगा उसके बाद से दूसरा पॉइंट है परिच्छा कब तक होगी तीसरा पॉइंट है पदो की शंख्या इस बार कितनी रहने वाली है और चौथा यहाँ पर पॉइंट है वो रहेगा यहां कुछ चेंज होगा है ठीक है तो इसके बारे में में इस वीडियो में बात करेंगे तो दोस्त वीडियो को पूरा देखी गा लाश्ट तक देखी आठीक है तो चलिए एक एक करके हम जान लेते हैं तो मैं पता दूँ दोस्त आपनों का जो फॉर्म है यह परिच्छा आप लोगां का दिसवर यहां पर दिशमबर 2022 के आपनों के मिड़ दिसमबर यहां तो लास्ट बिच्छा इकजाम है वह कंडेक्ट करवा लिया जाएगा उसके रमें बात करूं यहां पर दोस्ता पदों की शंख्या इस बार कितनी रहने वाली है तो इसमें ज सकता है 200 तक यहां पर पदो की शंख्या रहने वाली लेकिन मिनिमम में बता रहूं 200 तक आप लोगों की पदो की शंख्या इस बार रहेगी रहेगी ठीक है उसके बास से अगर मैं बात करो कि मैंतलकी क्राइटेरिया की तो योग निख्या क्या मतलब रहेगी तो इसमें जो में जो योग यहां को ना चाहिए घ्यक्वित होने चाहिए लो defining सीर्द तो.. का योक्यता है वह अशनातक के शाथ आप लोग यल्टी में आप लोग कर डिप्लोमा आप kalian की वी डिगरी ओनी चाहिए उसके वासे तीसरी अगर मैं बात कुर ओध्र रोमा इन बेसिक एजुकेशन की प taken की आप hypertension की आप लोग के पासforme को भर सकते हो ठेके ईसमें से कोई एक है तो आप लोग इस हम को हर सकते ओंग अगर वाथ करो हैं थे लिड़ किमट्राट के आए है डियलेड किया है हमने बिटीकी किया है पोस्ट ग्रिजूइट मैं हूं तो मैं बता दू दोस्त जब तक आप लोह का नोटीफिकेशन नहीं आ जाता तब तक आप लोगों को यह बताना बहुत से लए कि मतलब कि और लेकिन जो मैंने बताया आप लोग की पास अगर अशनातक के साथ B.A.D. की डिगरी और L.T. डिप्लोमा की डिगरी और डिप्लोमा सर्टिफिकेट है जो बेशिक एजुकेशन की तो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो उसके बाद से अगर मैं बात करूं यहा और मेंस ठीक है जो आपनों का इक्जाम होता है उसमें टोटल प्रशनों की संख्याज होती है प्रशनों की संख्याज होती है वो टोटल 120 प्रशने रहते हैं ठीक है 120 प्रशने रहते हैं और समय जो होता है वो दो घंटे का समय आपनों को आपनों के पास रहता है इन 120 कोश कोशन रहते हैं ठीक है और आपनों के पॉलिटी हिस्ट्री जियोग्राफी एकोनोमिक्स करेंट अफियर इस्टैटिक जी के और आप लोंका जेनल साइंस इनसे भी कोशन रहता है आप लोंके प्री एक्जाम में उसके बाद से अगर मैं बात करूँ हैं पर दोस्तों मेंस की करें में कीःग्स बात करें आड में आप लोगे क्या रहता है मेंस की इखाम में दो पेपेपर होता है पहला से लिए कन्सशाइब हो तो यहां पर टोटल आपनों को तीन घंटे का टाइम मिलता है अब में इक्जाम के लिए तो यहां पर मेंस एक्जाम में यह भी आपनों का जो है यह दो शौ नंबर का यह पर दोशौ 1 कि दोस्त में इक्जाम में आप लोगों का में इक्जाम में मैंने आप लोगों को बताया इसमें पहला आप लोगों का जो होता है जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है उसमें टूटल 40 प्रश्ण होते हैं जो कि दोस्त आप लोगों के पहला होता है आप लोगों का 10 समानिय उ लग उत्तरीय प्रश्ण होते हैं लग उत्तरीय प्रश्ण होते हैं इसमें 50 सब्द लिखने होते हैं जो कि दोस्ता प्रतेक सब्द 6 होते हैं ठीक है तो उसके बाद से तीसरा में बात करूं यहां पर 20 अति लग उत्तरीय प्रश्ण होते हैं जो कि 25 सब्द इसमें लिखना हो हाँ उत्तरी प्रशन होते हैं of 10 लग उत्तरी प्रश्न होते हैं और 50 सब्के होते हैं च्छै हमियंग की हो finalement उसके बाग से इसे मैं इटryक प्रश्न दो यह सब्सक्राने चार्प सब्सक्रांब कर लिए तो 20दोना चालिस ए乐 जो STORKS 200 200 मतलब कि यह डिस्क्रिप्टीव पेबर होता है आपनों का 200 नंभर का होता है उसके बाद कर चारो फ 서रee हिंदी और निबंद से आता है हंद्र पोच्छा हम राया स्चारो नंबर को मिला रहता है तीन घंटे का टाइम रहता है पिछली बार तो ऐसा ही था लेकिन इस बार नोटिफिकेशन आने के बार इस अब कुछ क्लियर हो पाएगा ठीक है लेकिन इतना तो तय है कि आप लोगों का जो यह वैकेंसी वह अगस्त के लास्ट वीक तक ही आप लोगों का द दिशंबर जो है मिड दिशंबर या लाश्ट दिशंबर 2022 तक इसका एक्जाम कंड़क्ट कर वा लिया जाएगा ठीक है तो आप लोग अगर तयारी आप लोग इस फॉर्म को अपलाई करना चाहते हो इसके लिए आप लोग इंट्रेस्टेट हो तो आप लोग अभी से ही इ पूछे जाएंगे प्री में और मेंस में वह सारे चीजों के बारे में में दोस्त अलग वीडियो में आप लोग को बता दूँगा ठीक है तो आप उशी की अनुशार उसकी तेयारी कर सकते हो ठीक है तूम इद करता हूं दोस्त आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लग